Women's T20 World Cup 2024 में भारती टीम ने आज राइवल पाकिस्तान को हरा कर अपनी पहली जीत दर्च की शो में शिफाली वर्मा से जानेंगे कि न्यूजलंड के खिलाफ मिली हार के बाद टीम इंडिया ने कैसे किया कमबाक पाकिस्तान के खिलाफ कौन सी रणनीती आई भारत के काम शो में बताएंगे हमारे एक्सपर्ट संजे माजरेकर मैं समझता हूँ कि श्रयंक का पाटिल इस वन फो दे फूचर क्योंकि बहुत ही अच्छा एक उनका फिटनेस लग रहा है बोलिंग एक्शन भी हमारी विमिन्स क्रिकेट टीम ने ग्रेटिस्ट राइविल्री का लेटिस्ट चाप्टर लिख दिया जिसका गवाब बना दुबाई जिहाँ भारत ने पाकिस्तान को 6 विकेट से हराते हुए विमिन्स टी-20 वोल्लकप 2024 की अपनी पहली जीत दर्ज की मुकाबली से जुड़ी हर रोचक कहानी के साथ एक बार हम फिर हाजिर हैं नमस्कार फॉलो दू ब्लूज में आपका स्वागत है आईए एक नजर डाल लेते हैं टीम इंडिया के वोल्लकप शेडियूल पर न्यूज जीलिंड के खिलाफ भारत को अपने पहले मुकाबले में 58 रनों से मिली थी हार लेकिन कल पाकिस्तान के खिलाफ वापसी करते हुए टीम इंडिया ने 6 विकेट से जीत हासल की और अब हमारी विमिन अपने अगले लीग मुकाबले में 9 अक्टूबर को शिल्लंका से टकराएंगी साथी 13 अक्टूबर को अपनी आँखरी लीग मैच में टॉफस ट्राइवल ऑस्ट्रेलिया से होगा सामना महा मुकाबले में जीत की पहली नीव अरुन्ददी रेडी और शियांका पाथल ने रखी जिन्होंने पाकिस्तानी खिलाडियों के आठ में से पांच मिकेट अपने नाम किये लेकिन इस जीत के साथ शिलंका के खिलाफ मैच से पहले भार्थ के टीम के लिए कुछ मुश्किले जरूर दिखी जिसमें पहली कप्तान हर्मन फ्रीत के चोट को लेकर है जिन्हें गर्दन की चोट के चलते मैदान से बाहर जाना पड़ गया तो दूसरी मुश्किल फील्डिंग के दौरान नजर आई वही नेट रून रेट को बहतर करने का हाथ आया मौका भी भार्थिय बल्ले बाजू ने गबा दिया नेट रून रेट को लेकर क्या बोली मैच की हीरो रही आरुंदधी रेडी आईए आपको सुनाते हैं अमटन सूरIST क Bruce동 एक है ड¡ कीड अले या शुछ पिंड टू कर बहूंते रिट आबूझ मैच रवचर अविक था घगक सब पाने में अच्ट सुनाप भी न्यूंटिट केसि बल्ला कि था नेसल अवाल गा स आई वहीं सुनाए retiring I have tried to really work on my bowling as a complete T20 bowler. Again, there is a lot of work that has gone behind it. Because I wanted to be a bowler who can bowl in all phases. I look forward to being that bowler who can bowl in all phases. So the preparation has been accordingly. It's something that I have been working on for two years. So I know I am a lot prepared as of now. Like I said, I know I am confident enough that I can deliver for the team as and when it is required. We understand net run rate is important. इस प्रूब न में इस एक प्रोज़ वीज़ कान अवा इसे आफ नो में घूट रखन आप हैं घूट उकॉटी बिखमाल गराएं। यहार गाराई नित राव नित राव डू रखन इन पत्रफित तरह विर्श है। पाकिस्तान के खिलाफ 106 रनों के टार्गिट का पीछा करते हुए पावो प्ले में भारतिय बैटर्स काफी दी में दिखे हाला कि शिफाली वर्मा ने टीम के लिए सबसे ज़ादा 32 रनों की पारी खेली स्मृती मांधना के जल्दी आउट होने के बाद शिफाली ने जैममा रॉड्रिक्स के साथ मिलकर तीसरे विगट के लिए 30 रन जोड़े टागेट चीस करते हुए विमन स्पिन अटाग के सामने मजबूत दिखी टीम इंडिया के इस जीट पर क्या बूली शिफाली वर्मा आईए सुनते हैं जो हो रहे जिए पर शॉबूट उड़ाओ थोड़ास साथ एस थोड़े तोर्णां हो जाते हैं घर फिसके बाद हर्मन दी आर मोल्सर ने शॉबश्टिदी ने बट वट अच्छा बूच्ट ऑच गर्रे थे पाकिस्तान से जीते हैं बहुत खुशी है और एक लिए टोर्नमेंट जो बहुत खुशी है वो यहीं बोल रहे थी कि जो हो गया वो गया, I think it's not our day, बट जो हमारे हाथ में अभी हम उस पर फोकस करेंगे and match by match खेलने की सोचेंगे और सभी अपना 100% देने की सोचेंगे हमारे बहुत अच्छा प्लान से जाता है बिए बट अच्छा है बिए बट अच्छा है किया credit to them and yeah, हम थोड़ा सा और जल्दी चेस कर सकते थे बैटिंग में but yeah, we win, it's a very big thing for us and we are in the tournament now, so really happy for that हमारे प्रक्टिस सेशन थाओस पर मैंने मिडल करने की सोचेंगे आपको बैक करने कि सोचेंगे बिकास हमेशा जल्दी आउट हो जाते है थोड़ा सा you know, downfield होने लग जाते है as a batsman but मैंनेट में काफी मैननत की री और आज बहुत अच्छा हुआ मैं थोड़ा और लंबा की सकती थी बट जो भी हुआ अच्छा हुआ and really happy about myself I think on that day, उनके पूरी टीम बहुत अच्छा खेली and again, हम बस अपने, you know, process पर फोकस करेंगे सब अपना बेश देने की सोचेंगे इंडिविजुल and hopefully, we'll win that game पाकिस्तान के खिलाफ टीम इंडिया की रणनीती कैसे आई काम और श्रिलंका के खिलाफ होने वाले मुकाबले के लिए क्या होना चाहिए गेम प्लान? जानेंगे हमारे एक्सपर्ट संजे माजरेकर से पिछले मैच में भी अगर आप देखे तो अरुन देती रेड़ी ने बहुत इंपोर्टन ब्रेक्थ्रूस दिये भारत को और बिग डिफरेस्ट जो था New Zealand के जो टॉप ओडर बल्ले बास थे उन्होंने बिल्कुल चांस नहीं दिया हमारे सीम बोलर्स को रेनुका सिंग ठाकूर को भी के बॉल को स्विंग करा है क्योंके बहुत उन्होंने अटाकिंग एक अप्रोच रखा रखा वेंड डाउन देपे थोड़ा स्टैपावड होके स्विंग खतम कर दी उन्होंने पाकिस्तान के बल्ले बाज उन्होंने वो किया नहीं तो एक मौका मिल गया रेनुका सिंग ठाकूर ने पहला विकेट ले उसके बाद अरुन दर्थी रेड़ी कुद डू हर थिंग लेकिन मैं समझता हो कि श्रियंग का पाटिल is one for the future क्योंकि बहुत ही अच्छा एक उनका fitness लग रहा है बोलिंग action भी और अरुन दर्थी रेड़ी पिछले match में भी इस match में भी important contributions तो ये एक positive भारत के लिए चीज है बल्ले बाजी थोड़ी disappointing रही है तो मैं समझता हो कि प्रॉंबलम ये हो रहा है कि जो pitch suit करती है शेफाली वर्मा को या समिर्थी मंधाना को भी उस तरह का pitch डुबय में नहीं है हमने देखा मिताली राज pitch report में कह रही थी कि spongy bounce है तो ball थोड़ा सा धी में आता है जैसे England में आता है और वो ideal surface नी शेफाली वर्मा के लिए और मं match over में उनको शायद मुझे लगता है सिर्फ चौके छक्के के बारे में सोचना नहीं चाहिए थोड़ा एक दो भी gap में डालकर अगर करें तो pressure थोड़ा सा कम हो जाएगा और ये स्वरिती मंधाना के लिए भी apply होता है मैं समझते हो कि भारत ये match जीतना चाहिए भारत एक अच्छी टीम है टॉप थ्री टीम इस ग्रूप में है इंडिया न्यूजीलन और अस्ट्रेलिया तो श्री लंका एशिया कप में जरूर हरा होगा लेकिन इंडिया का track record श्री लंका के साथ अच्छा है और तब तक दु अगर उनको आप जल्दी आउट ले लो तो उतनी depth भी स्री लंका के बल्ले बाजी में है नहीं एक अच्छे उनके पास left-down spinner है कुमारी नाम के तो वो शायद बहुत जल्दी गेंद बाजी करने के लिए आएंगे भारत के खिलाप लेकिन मैं मानता हूँ के भारत तीसरी ब Follow the Blues के हमारे इस एपिसोड में अभी के लिए इतना ही लेकिन हाश्टाग Follow the Blues के साथ सोचल मीडिया पर अपने राय और विचार देना बिलकुल ना भूले अब आप से Team India के अगले मुकाबले के दिन सुभे 9 बजे फिर होगी मलाकात लेकिन Follow the Blues आप पूरे week Disney Plus Hot Star पर देख स